यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी।
आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं नीलेश और इस वीडियो कोर्स के वीडियो नंबर 10 में हम सीखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे कि हिंदी के नामों को, हिंदी के अलग अलग नामों को इंग्लिश में किस प्रकार से लिख सकते हैं और किस प्रकार से पढ़ते हैं। नाम लिखने से पहले सबसे पहले हम एक बार रिवाइज़ कर लेंगे। यदि आपको याद नहीं है तो वीडियो को रोक लीजिए और इसे याद कर लीजिए। यदि थोड़ा याद है तो इसे वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। मैं जल्दी जल्दी इसे आगे बढ़ाऊंगा। इसे भी पॉज करके या रोक के याद कर लीजिए या पढ़ लीजिए। इसे भी याद कर लीजिए या पढ़ लीजिए। अब हम बढ़ते हैं हमारे पहले नाम की तरफ, जो है नंदनी। न है और न के ऊपर लगी है अम की बिंदी। तो अम की बिंदी का उच्चारण न के बाद होता है, इसलिए पहले न के लिए लिखेंगे इंग्लिश का अक्षर एन। न के साथ अ का स्वर हो रहा है इसलिए ए। तो जहाँ भी अक्षर के साथ अ का स्वर होता है, अक्षर का थोड़ा लंबा उच्चारण होता है और साथ में अ स्वर होता है, तो वहाँ पर हम ए लिखते हैं। फिर न के ऊपर है अम की बिंदी, तो अम की बिंदी के लिए लिखते हैं हम एन। नन। और फिर है द, तो द के लिए इंग्लिश का अक्षर लिखेंगे डी, अ के स्वर के लिए ए। फिर है नी, तो न के लिए फिर एन, बड़ी की मात्रा है मगर आखिरी में है इसलिए आई लिखते हैं। तो अधिकतर लगभग सभी नामों में अंत में बड़ी ई की मात्रा के लिए आई लिखते हैं। नन द नी। अगले नाम का पहला अक्षर है क्री, क और री की मात्रा। तो क के लिए हम लिखेंगे के और री की मात्रा के लिए आर आई। फिर है ती, त में छोटी ई की मात्रा, तो पहले त के लिए लिखेंगे टी और छोटी ई की मात्रा के लिए आई। तो पहले अक्षर के लिए और फिर मात्रा के लिए इंग्लिश का अक्षर लिखते हैं। फिर है का, तो क के लिए के, आ की मात्रा के लिए ए, क्री ती का।
पहला अक्षर यहाँ पे प्री, प्र और छोटी की मात्रा, तो प्र के लिए लिखेंगे हम पहले पी आर, छोटी की मात्रा के लिए आई, फिर है ते, तो त के लिए टी, ए की मात्रा के लिए ई, फिर है स, तो स के लिए लिखेंगे हम एस एच, प्री ते स। अगला नाम का पहला अक्षर है अ, तो अ के लिए इंग्लिश का अक्षर लिखते हैं ए, तो अ अक्षर के लिए भी और अ के स्वर के लिए भी ए ही लिखते हैं और आ की मात्रा के लिए भी हम ए लिखते हैं। तो जो अक्षर के लिए लिखते हैं वही मात्रा के लिए भी लिखते हैं। फिर है प और प के ऊपर लगी है र की रेफ, तो इसका उच्चारण पहले, इसलिए उसके लिए पहले आर, फिर प के लिए पी, अ का स्वर इसलिए ए, फिर है ना, तो अण के लिए एन, आ की मात्रा के लिए भी ए, अर प ना। अगला नाम पहला अक्षर है दू, द के लिए लिखेंगे डी, छोटा की मात्रा के लिए यू, फिर है आधा स, षटकोण वाला स, उसके लिए भी लिखेंगे एस एच। फिर है य, तो य के लिए वाई, अ के स्वर के लिए ए, आधे न, तो अक्षर आधा हो पूरा हो, इंग्लिश का समान ही अक्षर आता है, तो यहाँ न के लिए एन लिखते हैं, तो आधे न के लिए भी लिखेंगे हम एन। बस आधे के साथ अ का उच्चारण नहीं होता है, इसलिए ए नहीं लगाना है। जैसे आधे षटकोण के लिए हमने लिखा था एस एच, पूरे के लिए भी लिखते हैं एस एच, पूरे न के लिए लिखते हैं एन, तो आधे के लिए भी लिखेंगे एन। क्लियर है। फिर है त, त के लिखते हैं टी, दुष्यंत। अगला नाम पहला अक्षर है जो, तो ज के लिखते हैं जे, ओ की मात्रा के लिए ओ, फिर है गी, तो ग के लिखते हैं जी, छोटी ई की मात्रा के लिए आई, फिर है ऊपर बिंदी, बिंदी के लिखेंगे एन, फिर है द, द के लिए डी, पर यहाँ पे अ के लिए लिखते हैं ई, तो इस प्रकार के नामों में अ के लिए ई लिखते हैं। फिर र के लिए लिखेंगे हम आर, जोगिंदर, परमिंदर, इस प्रकार के नामों में दर को डी आर लिखते हैं। जो, गिन, दर। अगला नाम पहला अक्षर है स, तो इस स के लिखते हैं हम एस एच, अ के स्वर के लिए ए, बिंदी के लिए एन, फिर है क, क के लिए के, अ के स्वर के लिए ए, फिर है र, तो र के लिए लिखेंगे हम आर, फिर है ला, तो ल के लिए एल, आ की मात्रा के लिए ए और ल के लिए फिर एल, शंकर लाल।
अगला नाम पहला अक्षर है वी, तो वी में व के लिए वी, छोटी ई की मात्रा के लिए आई, फिर आधा स, तो पूरे स के लिए एस एच, तो आधे के लिए भी एस एच। फिर है वे, तो व के लिए वी, ए की मात्रा के लिए ई, फिर है आधे स, तो उसके लिए भी फिर एस एच, फिर है व, तो व के लिए यहाँ पे डब्ल्यू, क्योंकि कोई मात्रा नहीं है, तो कुछ नामों में जब व के साथ कोई मात्रा नहीं होती है तो वहाँ पर डब्ल्यू भी लिखते हैं। अगले स्वर के लिए ए, फिर है री, तो र के लिए आर, बड़ी की मात्रा आखिरी में है इसलिए आई। विस वे स्वरी।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.